आज हम सीखेंगे संख्याओं का मानक रूप। कई बार हमारा सामना ऐसी संख्या से होता है जिसे लिखना पढ़ना एवं जिस पर कोई संक्रिया करना बहुत मुश्किल होता है। ऐसे में संख्या का मानक रूप हमें सहायता करता है। हम किसी भी संख्या n को घातांक यानी एक्सपोनेंट के प्रयोग से m गुणा 10 के ऊपर घात p इस रूप में व्यक्त कर सकते हैं, जहां m एक दशमलव शून्य के बराबर या इससे बड़ी, लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है और p एक पूर्णांक यानी इंटीजर है। संख्या का यह रूप कहलाता है उसका मानक रूप यानी Standard form. इसे ही हम संख्या का वैज्ञानिक संकेतन रूप यानी साइंटिफिक नोटेशन भी कहते हैं। जैसे हम इस संख्या को मानक रूप में चार दशमलव पाँच गुणा दस के ऊपर घात छह इस प्रकार लिख सकते हैं। आइए जानते हैं कि किसी संख्या का मानक रूप कैसे प्राप्त किया जाता है। हम इस संख्या को इस प्रकार दर्शा सकते हैं। इसी को हम घातांक के रूप में इस प्रकार लिख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ m का मान चार दशमलव पाँच है और यह एक दशमलव शून्य से बड़ी लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है। इसी तरह p का मान छह है, जो एक पूर्णांक है। इस तरह से यह इस संख्या का मानक रूप है। अब इस संख्या को देखिए। हम इस संख्या को इस प्रकार दर्शा सकते हैं। इसी को हम घातांक के रूप में इस प्रकार लिखते हैं। अब हम देखते हैं कि यहाँ m का मान चार दशमलव पाँच है और यह एक दशमलव शून्य से बड़ी लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है। इसी तरह p का मान ऋण पाँच है, जो कि एक पूर्णांक है। इस तरह से यह इस संख्या का मानक रूप है। चलिए अब जानते हैं बड़ी संख्याओं को मानक रूप में कैसे लिखा जाता है। मान लीजिए हमें इस संख्या को मानक रूप में लिखना है। हमें इसे m गुणा दस के ऊपर घात p के रूप में दर्शाना है, जहां m एक दशमलव शून्य से बड़ी लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है और p एक पूर्णांक है। इसके लिए सबसे पहले हम इसके दाईं तरफ दशमलव बिंदु रखेंगे। हम देखते हैं कि दशमलव बिंदु को बारह स्थान बाईं ओर सरकाने पर हमें संख्या प्राप्त होती है तीन दशमलव चार पाँच जो कि एक दशमलव शून्य से बड़ी लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है। इस तरह से तीन दशमलव चार पाँच एम का मान है। चूँकि हमने दशमलव बिंदु को बारह स्थान बाईं ओर सरकाया है, इसलिए हम दस के ऊपर घात बारह से इस संख्या को गुणा करेंगे ताकि संख्या के मान में कोई परिवर्तन न हो। इस तरह से यहाँ p का मान बारह है। इससे हमें संख्या का मानक रूप प्राप्त होगा तीन दशमलव चार पाँच गुना दस के ऊपर घात बारह। अब चलिए जानते हैं बहुत छोटी संख्याओं को मानक रूप में कैसे लिखा जाता है। अब अगर आपको इस प्रकार की बहुत छोटी संख्या दी जाए तो क्या आप इसका मानक रूप लिख पाएँगे? प्रयास कीजिए। चलिए हम बताते हैं। हमें इसे m गुणा दस के ऊपर घात p के रूप में दर्शाना है, जहाँ m एक दशमलव शून्य से बड़ी लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है और p एक पूर्णांक है। हम देखते हैं कि दशमलव बिंदु को नौ स्थान दाईं ओर सरकाने पर हमें संख्या प्राप्त होती है आठ दशमलव सात छह, जो एक दशमलव शून्य से बड़ी लेकिन दस दशमलव शून्य से छोटी संख्या है। इस तरह से हम m के स्थान पर आठ दशमलव सात छह लिख सकते हैं। चूँकि हमने दशमलव बिंदु को नौ स्थान दाईं ओर सरकाया है, इसलिए हम दस के ऊपर घात ऋण नौ से इस संख्या को गुणा करेंगे ताकि संख्या के मान में कोई परिवर्तन ना हो। इस तरह से यहाँ p का मान ऋण नौ है। इससे हमें संख्या का मानक रूप प्राप्त होगा आठ दशमलव सात छह गुणा दस के ऊपर घात ऋण नौ। आज हमने सीखा संख्याओं का मानक रूप। अगले वीडियो में इससे संबंधित कुछ मजेदार उदाहरण देखेंगे।